Hello everybody, welcome to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. So जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे, मैंने ऑलरेडी आपको article, synonyms, antonyms, prepositions, determiner, spellings और VERBS का पार्ट वन जो है वो ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिया है। uh, बहुत सा मतलब बहुत सारे नहीं, कुछ डाउट्स मैंने देखे थे कमेंट्स में कि हमें समझ नहीं आ रहा है, आपको बाकी सब्जेक्ट समझ आ रहे हैं, मेरा नहीं आ रहा है। तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आपको समझ नहीं आता है तो I will try to you know make you all understand. मैं कोशिश करता हूँ। एंड अब क्या करूँगा मैं, आज का जो लेक्चर होगा ये बहुत स्लोली होगा। अच्छा, आप लोगों ने अगर पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो वो देख सकते हैं आप। और यहाँ पे मैं जो क्वेश्चन सॉल्व करवाऊँगा वो है VERBS का पार्ट टू है, और वो क्वेश्चंस हम वन बाय वन सॉल्व करेंगे, आराम से करेंगे। आई uh, मीन आप भी कमेंट्स में उनके आंसर्स करेंगे अगर आपको ऑलरेडी पता होंगे तो। मतलब जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सभी के अगर आपको ऑलरेडी पता होंगे, ताकि उससे क्या है एंगेजमेंट हमारा बना रहे। और कोई भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो लेट्स बिगिन। देखिए, I don't believe what he dash. देखिए, अगर आप लोगों को अभी आज का जो वीडियो है ये लग रहा होगा कि थोड़ा स्लो जा रहा हूँ मैं, तो आप स्पीड बढ़ा के इसको देख सकते हैं। अब यहाँ पे I don't believe what he dash. देखिए, अगर यहाँ पर जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आपको ढूंढना होगा तो आप ये कहेंगे, सी कहेंगे, ऑप्शन सी। अच्छा, सेइंग क्यों नहीं? अब सेइंग अगर होता तो यहाँ पे इज़ होना चाहिए था, व्हाट ही इज़ सेइंग। आप समझते हैं ये रूल हमने कहाँ पे मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं VERBS पे मतलब पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है मैंने। उसके अलावा मैंने टेंसेस पे भी बात की हुई है, तो you can check that out, तो वहाँ से आपको बहुत फ़ायदा होगा। सो, इसका जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट, अच्छा व्हाट ही हैज़ सेड। अब आप कहेंगे कि हैज़ सेड भी आ सकता था, but the problem is has said क्यों नहीं आया? क्योंकि यहाँ पर सेज जो है ना, क्योंकि ऑप्शन में क्या है सेज, ठीक है, सेज आपके ऑप्शन में है तो तब डेफिनेटली मतलब सेज आएगा। अच्छा, अगर बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे ये ऑप्शन होगा हैज़ सेड, हैड सेड, सेइंग और नन ऑफ द अबोव, तब जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट आप ये कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ऑप्शंस में जो है कभी-कभी ये आ, आ, मतलब आपको कंफ्यूज करने के लिए एक्स्ट्रा मतलब डाल देते हैं एक ऑप्शन जो कि अप्रोप्रिएट तो होता, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट यहाँ पे सेज क्यों है वो भी मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर I don't believe what he आप देख सकते हैं अगर आपको इंग्लिश का बेसिक्स पता होंगे या फिर वो टेंसेस वगैरह आपने पढ़ी हुए, पढ़े हुए हैं, जैस जो मैंने आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड किया था, तो आपको पता लग गया होगा कि ये जो है ये प्रेजेंट टेंस बन रहा है। यहाँ पे क्या बन रहा है? प्रेजेंट टेंस। तो प्रेजेंट टेंस के लिए हम सेड, सेड जो है वो तो सेकंड फॉर्म आ गए ना से की, तो सेज जो है यहाँ पे सेज आपका करेक्ट हो जाएगा ये वाला। ओके, अच्छा सेकंड में पूछा है Ram dash playing cricket since morning. Explain भी करूँगा। राम हैव बीन आएगा क्या? नहीं, पहला ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा हैज़ बीन आएगा क्या? हाँ बिल्कुल हैज़ बीन आएगा। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये राम जो है ना, it is third person, third person singular. याद रखना हैव और हैज़ कभी भी हो, थर्ड पर्सन सिंगुलर का मतलब तो आपको पता ही होना चाहिए। हैज़ और हैव कभी भी हो, आपको हैज़ जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ कभी भी हैज़ ही यूज़ करना है। तो ये रूल्स हैं कुछ सिंगुलर प्लूरल यू नो इनके प्रोनाउंस या फिर नाउन्स के, तो ये आपको याद रखने हैं। अब थर्ड पर्सन सिंगुलर थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ यहाँ पे कि थर्ड पर्सन सिंगुलर क्या होता है। देखिए राम की बात कर रहे हैं, मान लो मैं आपसे राम की बात कर रहा हूँ, इट मीन्स दैट जिसकी बात हो रही है he is the third person, ठीक है, जिसकी बात हो रही है he is the third person. अच्छा आपसे बात कर रहा हूँ, अगर यू होगा तो यू क्या है? सेकंड पर्सन। अच्छा आई, मैं बात कर रहा हूँ तो आई क्या आएगा? First person. आई होप आपको समझ में आया होगा अभी। तो हैज़ बीन इसका करेक्ट हो जाएगा। अच्छा यहाँ पर है by the time doctor arrived, यहाँ पे ऐसे है, आपको बताना है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो है ये पूरा ये पास्ट फॉर्म है, ठीक है। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर क्या है। Even I am going to tell you the answer, मैं भी आपको आंसर बताऊंगा। तो आंसर इसका करेक्ट जो है मुझसे पहले ही आप कर दो, तो इसका आंसर जो है, इसका आंसर है option B had died, because ये जो है पूरा पास्ट फॉर्म में आपको पहचानना आना चाहिए, बिकॉज मैंने आपको रूल्स वगैरह सभी पीडीएफ में प्रोवाइड करे थे। अगर नहीं, और मैंने आपको समझाया भी था वीडियो में भी, लेक्चर में भी। अगर आपने लेक्चर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है पूरी इंग्लिश की, जो JKSSB CLASS IV के लिए है, वो पूरी इंग्लिश की प्लेलिस्ट आपको मिलेगी चैनल पे। अच्छा नेक्स्ट है if it rains the match dash cancelled.
अगर बारिश होती है तो मैच डैश कैंसल, ठीक है, कैंसल्ड। अगर बारिश होती है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब अगर समझें हम तो इसका मतलब निकलना चाहिए कि अगर बारिश होती है तो मैच जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो विल कैंसल्ड नहीं, कभी यूज़ नहीं होता। मैंने आपको ये भी फ्यूचर में जो है, फ्यूचर में जब ये फॉर्म आप आपके पास आती है ना, तो तब will be, you know, will be, shall be, ये सब चीज़ें यूज़ होती हैं। तो करेक्ट आंसर इसका जो है विल बी हो जाएगा, ठीक है, विल नहीं होगा। ओके, अब मैं थोड़ा फास्ट चलूँगा क्योंकि आई होप आपको समझ में आ गया होगा थोड़ा सा अभी। तो देखिए यहाँ पर क्या है, he dash us to go out in the boat yesterday. अगर आपको आता है तो आप आंसर कमेंट में करिए और ये भी बताना बाद में कि आपके कितने आंसर्स करेक्ट हैं। He dash us to go out in the boat yesterday. He does not तो नहीं आएगा क्योंकि डज क्या है, डज प्रेजेंट में यूज़ होता है, जैसे कि आपने रूल्स में देखा होगा। अलाउज, अलाउज तो कभी नहीं आएगा, ये भी प्रेजेंट में ही है। तो डिड नॉट अलाउ, कल की बात हो रही है मतलब पास्ट की। देखिए डू जो है वो यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको, डू जो है वो प्रेजेंट में यूज़ होता है और डिड जो है वो इसकी पास्ट फॉर्म है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, option number C will be the correct answer, did not allow. He did not allow us to go out in the boat yesterday. Next, आपको क्या करना है, इम्प्रूव द फॉलोइंग सेंटेंसेस। आपको इनको इम्प्रूव करना है अगर, अ, अगर इनमें कोई गड़बड़ है तो। यहाँ पर ये है, यहाँ पर इसको इम्प्रूव करना है। ये मैं भूल गया हूँ इनको अंडरलाइन करना, तो अभी कर लिया है मैंने। She buys a new dress last week, क्या ये करेक्ट सेंटेंस है? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि लास्ट वीक की बात हो रही है ना, तो मतलब पास्ट की बात हो रही है। इट मीन्स दैट पास्ट में हम क्या यूज़ करते हैं, बाई तो नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि ये तो प्रेजेंट फॉर्म है बाई। इसकी सेकंड फॉर्म क्या है, पास्ट फॉर्म क्या है, वो है बॉट। तो bought will be the correct answer. I hope आप लोगों को अब समझ में आ रहा होगा। अच्छा, Rashid prefer milk over milk to tea. मैंने अभी आपको बताया, बताया था कि हैज़ और हैव, हैव जो यूज़ होता है वो कहाँ पे होता है, थर्ड पर्सन अगर प्लूरल हो उसके साथ यूज़ होता है, लेकिन थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ नहीं होता। उसी तरह से, अ, ये जो प्रेफर्स, अ, ये प्रेफर जो है ये P R E F E R S हो जाएगा अगर आपके पास थर्ड पर्सन सिंगुलर हो। आपको याद रखना है हैज़ में एस होता है तो मतलब हम प्लूरल फॉर्म ही यूज़ करेंगे हर जगह पे जहाँ पे भी थर्ड पर्सन सिंगुलर हो। अगर कंफ्यूजिंग लग रहा है तो आप एक काम करना, सिंगुलर प्लूरल की, प्लूरल की जो लिस्ट है वो बना के रखना, तो उसको याद कर लेना अच्छे से, जितना भी time लगे कोई बात नहीं। तो इसका आंसर जो है पूरा, पहले वाले का आंसर जो है, दूसरे का आंसर प्रेफर आ गया, पहले का आंसर बॉट। अच्छा नेक्स्ट कर लेते हैं, अभी थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ। The earth revolved around the sun. अब ये भी याद रखना है आपको कि ये एक नेचुरल मतलब यूनिवर्सल ट्रूथ है कि अर्थ जो है वो सन के अराउंड घूमती है। तो यहाँ पर जो ईडी है ये सेकंड फॉर्म है रिवॉल्व, रिवॉल्व की पास्ट फॉर्म है, तो पास्ट फॉर्म हम कभी नहीं यूज़ करेंगे। ये जो इसकी करेक्ट फॉर्म है, रिवॉल्व्स क्यों आया, ई एस क्यों आया, बिकॉज अर्थ जो है, अर्थ इज़ अ सिंगुलर, तो यहाँ पर भी जो है थर्ड फॉर्म यूज़ होगी इसकी, सॉरी थर्ड फॉर्म नहीं, यहाँ पर भी जो है ई एस यूज़ होगा, मीन्स प्लूरल फॉर्म यूज़ होगी रिवॉल्व की। Okay, my mother rarely sleeps at noons, मतलब अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे भी आपने ये बताना है कि क्या ये करेक्ट सेंटेंस है। तो is really rarely sleeping at noons, मतलब ये भी ठीक नहीं है क्योंकि हम एक पर्टिकुलर time की बात कर रहे हैं, we are talking about a particular time, so will not use is rarely sleeping. What we will use, actually this is the correct, तो मीन्स आपका option D means no improvement जो है, this will be the correct. Thank you so much for watching this video. I hope आज आप लोगों को समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों को नहीं समझ आया है फिर भी आप कमेंट uh, करके बता सकते हैं। I will try to explain more and you know in more and more proper way.